अक्सर शादियों में आपने जरूर सुना होगा कि दुल्हन के फूफा जी नाराज हैं, फुआ जी नाराज हैं, इसीलिए वो शादी में नहीं आए। ऐसा ही कुछ bihar की राजनीति में भी देखने को मिल रहा है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. दरअसल शादी थी sadhu yadav की बेटी की। sadhu yadav bihar के पूर्व सीएम राबड़ी देवी के भाई हैं, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के साले हैं। एक तरफ जहां लालू परिवार इस शादी से दूरी बनाता हुआ नजर आया, तो वहीं बीजेपी के सत्रह सांसद इस शादी समारोह में शामिल हुए। पूर्व सांसद और lalu yadav के साले sadhu yadav की बेटी की शादी तेरह दिसंबर को राजधानी दिल्ली के एक निजी होटल में हुई। शादी में चिराग पासवान, गिरिराज सिंह, रामकृपाल समेत सत्रह सांसद शामिल हुए, लेकिन लालू परिवार में इनमें से कोई भी शामिल नहीं हुआ। lalu yadav और साधु के परिवार में काफी समय से मतभेद चल रहा है। एक समय में लालू के सबसे खास रहे उनके साले बेटी की शादी में शामिल हुए। राजद सुप्रीमो लालू परिवार के कोई भी सदस्य नहीं शामिल हुआ। आमतौर पर शादियों में जाने के बाद फूफा जी नाराज होते हैं, लेकिन दुल्हन के फूफा lalu yadav अपने साले के इस कदर नाराज दिखे हैं कि उन्होंने शादी में जाने से ही इनकार कर दिया। पूर्व सांसद और लालू प्रसाद यादव के साले sadhu yadav की बेटी की शादी तेरह दिसंबर को राजधानी दिल्ली के एक निजी होटल में हुई थी। शादी में चिराग पासवान समेत कई लोग उसमें शामिल हुए थे। हम आपको वो तस्वीर भी दिखा रहे हैं जिसमें रामकृपाल यादव, गिरिराज सिंह, चिराग पासवान इस शादी में शामिल हुए। वर वधू को उन्होंने आशीर्वाद भी दिया, लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो ये रहा है कि नाराजगी के कारण अपने ही परिवार की शादी में लालू प्रसाद यादव की फैमिली का कोई सदस्य शामिल नहीं हुआ। एक जमाने में sadhu yadav के साले होने के साथ साथ उनके खास हुआ करते थे। sadhu yadav पूर्व में सांसद भी रहे, लेकिन साल दो हज़ार नौ में लोकसभा चुनाव में आरजेडी ने sadhu yadav को टिकट नहीं दिया। इसके बाद sadhu yadav ने बगावत करते हुए कांग्रेस का हाथ थाम लिया, लेकिन लालू के समर्थन ने बिना साधु चुनाव जीतने के असकट लेकिन लालू के समर्थन के बिना साधु चुनाव जीतने में असफल साबित हुए। उस चुनाव के बाद ही दोनों परिवारों में खटास आ गई है। तब से लेकर अब तक दोनों परिवारों में बातचीत बंद है। इतना ही नहीं, दोनों को जब भी मौका मिलता है वो एक दूसरे पर जमकर हमला बोलते हुए भी नजर आते हैं। एक वक्त था जब sadhu yadav राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के साले ही नहीं बल्कि उनके बेहद करीबी माने जाते थे, लेकिन bihar की राजनीति में कुछ ऐसा उलटफेर हुआ जिससे sadhu yadav और लालू प्रसाद यादव की नाराजगी अब जग जाहिर है। 2009 में जब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने टिकट देने से मना किया तो sadhu yadav ने कांग्रेस का दामन थामा और चुनाव लड़ने का फैसला लिया, लेकिन sadhu yadav उस जीत नहीं पाए और उसके बाद से अब तक लगातार sadhu yadav और लालू परिवार में जो खटास है जो वो दिखती है। कभी भी sadhu yadav से लालू प्रसाद यादव के परिवार को लेकर जब भी सवाल किया गया है तो कहीं ना कहीं वो इशारों इशारों में उन पर हमलावर होते हुए ही नजर आते हैं। वहीं sadhu yadav की बेटी की शादी दिल्ली में थी और इस शादी समारोह में बीजेपी के 17 सांसद शामिल हुए। चिराग पासवान, रामकृपाल यादव, गिरिराज सिंह, हर एक व्यक्ति शामिल हुआ, लेकिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के परिवार से एक व्यक्ति भी शादी समारोह में शामिल नहीं हुआ।